सो हेलो गाइस, स्वागत है आपका Car University की एक नई वीडियो में। आज हमारे पास है प्रीमियम एसयूवी स्पोर्ट्स कार में Porsche की तरफ से आने वाली Cayenne, और ये इसकी चाबी है। Lock, unlock and boot opening के लिए बटन है इस पे, और बहुत ही ज़्यादा शानदार ये Cayenne का बेस वेरिएंट है। Porsche Cayenne 2023 में हमें क्या-क्या ऑफर किया जाता है बेस वेरिएंट में, आज हम इस वीडियो में देखेंगे। इस बेस वेरिएंट की एक शोरूम प्राइस है one crore twenty six lakh eighty four thousand rupees. ये गाड़ी कूपे वर्जन में भी आती है और हाइब्रिड वर्जन में भी आती है। इसकी on road price one crore fifty one lakh rupees तक जाती है without any accessories and additional features. Porsche की तरफ से आपको कस्टमाइजेशंस करने के लिए बहुत से options and accessories and features भी मिलेंगे, जिससे आप एक्स्ट्रा पैसे देकर ऐड कर सकते हो अपनी Cayenne में। इसमें क्या-क्या ऐड किया है और क्या ऐड कर सकते हो वो भी मैं आपको इसमें बताऊंगा और उसकी प्राइसिंग भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। 4.9 मीटर की इसकी लेंथ है, 1.7 मीटर हाइट है। डिज़ाइन वाइज आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत बड़े साइज के यहाँ पर एयर वेंट्स आपको मिलेंगे। फ्रंट कैमरा यहाँ पर दिया गया है। Porsche का लोगो आपको कुछ इस तरह से मिलेगा। टर्न इंडिकेटर एलईडी में है। यहाँ पर फुल्ली लेजर हेडलाइट्स मिलेगी आपको वाइट प्रोजेक्टर के साथ। 4 पॉइंट आपको डीआरएल्स मिलेंगी और पूरा ब्लैक्ड आउट इफेक्ट आपको यहाँ पर मिलने वाला है। बोनेट पे इस तरह की डिजाइन मिलेगी, शार्प एजेस है। रेन सेंसिंग वाइपर्स यहाँ पर दिए गए हैं। ऊपर आपको रूफ रेल्स मिलेंगी, 1 लाख रुपीस की ऑप्शनल है। सनरूफ है। इस साइड आपको ओआरएम जो है वो हीटेड मिलेगा with electrically foldable and adjustable and camera के साथ है ये। साइड बॉडी क्लाइडिंग मिलेगी। अलॉय व्हील्स का डिज़ाइन आप ऑप्शनल ले सकते हो, ये 18 इंच के है, आप 20 या 21 इंच का भी ऑप्शन आपको मिलेगा। 245 एम एम ग्राउंड क्लियरेंस है इसमें। Fully air suspension and all wheel drive के साथ आती है Porsche Cayenne. यहाँ पर आपको 18 लाख रुपीस देकर 21 इंच का अलॉय व्हील का ऑप्शन मिलेगा और 18 लाख रुपीस देकर आपको सिरेमिक ब्रेकिंग का भी ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर है इसका 75 लीटर का फ्यूल टैंक, Petrol में आती है सिर्फ, हाइब्रिड में भी ऑप्शन मिलेगा। एक्स्ट्रा पैसे देके आप इसका फ्यूल टैंक भी अपग्रेड कर सकते हो, 90 लीटर का हो जाएगा ऑप्शनल में। रियर में आप नोटिस करोगे इसके खूबसूरत टेल लाइट्स को, फुल्ली एलईडी टेल लाइट्स यहाँ पर आपको मिलेंगी। Porsche का लोगो है। इस साइड आपको पार्किंग सेंसर्स मिलेंगे, रिफ्लेक्टर्स भी है, रियर फॉग लैम्प्स भी है। 6 लाख रुपीस दे के आप स्पोर्ट एग्जॉस्ट भी इसमें लगवा सकते हो कंपनी से। बाकी इस तरह से आपको कंपनी फिटेड एग्जॉस्ट मिलेंगे। Cayenne का लोगो, Porsche का भी लोगो यहाँ पर स्पेस देकर दिया गया है। एलईडी टेल लाइट्स इसकी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। सिक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर के साथ है ये। रियर वाइपर मिलेगा, डिफॉगर्स मिलेंगे, स्पॉइलर भी आपको स्टॉप लैम्प के साथ एंड वॉशर के साथ मिलेगा।
Porsche Cayenne का टॉप मॉडल की कीमत है दो करोड़ दो लाख रुपीस। इसका हाइब्रिड वर्जन भी आता है और उसकी माइलेज है 41 किलोमीटर पर लीटर की और हाइब्रिड वर्जन की प्राइसिंग दो करोड़ रुपीस है। 530 मिलीमीटर इसकी वाटर वेडिंग कैपेसिटी है। 3500 केजी तक का वेट ये खींच सकती है। सेफ्टी फीचर्स के नाम पर इसमें Porsche adaptive cruise control, stop and go technology, blind spot monitoring system, rear cross traffic alert, Porsche dynamic light system plus, night vision assist, remote park assist, lane keeping assist, lane change assist, collision and brake assist with nine airbags आती है Porsche Cayenne. अभी मैं आपको बताता हूँ कि इसमें हमें क्या-क्या फीचर्स ऑफर किए जाते हैं एक्स्ट्रा पैसे देकर। चार लाख रुपीस का आप रियर एंटरटेनमेंट खरीद सकते हो इसमें। सिक्स लाख रुपीस देकर आप इसके मसाज सीट्स ले सकते हो। वन लाख रुपीस की रूफ रेल्स है इसकी। चार लाख रुपए देके आप इसकी सनरूफ खरीद सकते हो। अठारह लाख रुपए के इसके ट्वेंटी वन इंच के अलॉय व्हील्स ले सकते हो। थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ के इसके फ्लोर मैट्स ले सकते हो। दो लाख रुपए का इसका रूफ बॉक्स ले सकते हो। चौदह लाख रुपए के इसके लगेज सेट ले सकते हो। पचहत्तर हजार रुपए का इसका कार कवर ले सकते हो। एक लाख रुपए का इसका चाइल्ड सीट है। एट थाउजेंड रुपीज़ की इसकी चार्जिंग केबल है। डेढ़ लाख रुपए देके आप इसके सॉफ्ट क्लोजर डोर खरीद सकते हो एंड तीन लाख रुपए का हेडअप डिस्प्ले है। चलिए इसका इलेक्ट्रिक टेलगेट ओपन करते हैं। तो इस तरह से इलेक्ट्रिकली वन टच में ही ओपन हो जाता है या फिर आप चाबी से भी इसे ओपन कर सकते हो। तो यहाँ पर हमें मिलता है सात सौ बहत्तर लीटर का बूट स्पेस, अंदर लाइट्स दी गई है, सबवूफर है, स्पीकर्स है, यहाँ पर बटन है कार की हाइट एडजस्ट करने के लिए और यहाँ पर कुछ जगह मिलेगी आपको। नीचे आपको स्पेयर व्हील मिलेगा टूल किट के साथ और बोस के स्पीकर्स भी यहाँ पर मिलेंगे। इस तरह आपको पैडिंग दी गई है एंड लाइट्स अवेलेबल है। वन क्लिक में ही बंद हो जाता है इस तरह से। सेकेंड रो सीट्स फोल्ड करने पर आपको 1708 लीटर का बूट स्पेस मिलेगा। यह है इसका रियर डोर ओपन करते हैं और यहाँ पर आपको मिलेगा बेज एंड ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन इंटीरियर में और भी कलर ऑप्शंस मिलेंगे। बोस का 14 स्पीकर का 710 वैट का म्यूजिक सिस्टम मिलेगा आपको, जो कि 2.8 लाख रुपीस का है। यहाँ पर पूरी पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग है। डोर ओपनर सिल्वर कलर में है। कर्टन्स आपको इस तरह से इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल कर्टन्स मिलेंगे, जो कि लीगल है, इस पे कोई चालान नहीं हो सकता क्योंकि ये कंपनी फिटेड है। रियर पावर विंडोज के कंट्रोल यहाँ पर दिए गए हैं। Cayenne की आपको स्कफ प्लेट मिलेंगी रियर में भी और ये है इसकी reclinable rear seats with beige colour interior leather work के साथ। आपको कलर ऑप्शंस भी मिलेंगे, जो चाहे आप इसका इंटीरियर कलर चूज कर सकते हो।
रियर में मसाज सीट का भी ऑप्शन मिलेगा आपको, जैसे कि मैंने बताया छः लाख रुपीज़ एक्स्ट्रा देकर। Rear armrest and with three headrest adjustable मिलेंगे आपको पीछे। ऊपर चार लाख की ऑप्शनल सनरूफ मिलेगी, पैनोरामिक सनरूफ है। लाइटर मिलेगा, सिगरेट लाइटर है, बारह वोल्ट का सॉकेट है और रियर में आपको डुअल जोन एसी मिलेगा जो कि ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के साथ है और एयर प्यूरिफायर के भी साथ है ये। और कुछ इस तरह से दिखता है इसका डैशबोर्ड का डिज़ाइन। पिलर्स पे आपको एसी वेंट्स मिलेंगे, इस तरह से लाइट्स है, हैंडल्स मिलेंगे, पूरी ब्लैक रूफ है। बहुत शानदार इंटीरियर क्वालिटी के साथ आता है Porsche Cayenne का ये मॉडल। फ्रंट में आपको कुछ इस तरह का डोर मिलेगा, डुअल टोन फिनिशिंग के साथ पियानो ब्लैक कलर का भी यहाँ पर यूज़ किया गया है। बर्मेस्टर का साउंड सिस्टम का भी ऑप्शन आपको मिलेगा, बारह लाख रुपए का वो साउंड सिस्टम आपको ऑप्शनल मिलेगा। यहाँ पर पावर विंडोज के कंट्रोल, मेमोरी सीट्स के बटन यहाँ पर दिए गए हैं। स्कफ प्लेट आगे भी है Cayenne की, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल इसकी फ्रंट सीट्स है। Tyre information and car information मिलेगी यहाँ पर आपको, कुछ इंफॉर्मेशन दी गई है। मेमोरी सीट्स के साथ मसाज सीट्स का भी ऑप्शन आपको फ्रंट सीट में भी मिलेगा जो कि छः लाख रुपीज़ देकर मिलेगा। एडजस्टेबल हेडरेस्ट है, लंबर सपोर्ट आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल मिलेगा और यहाँ पर हेडरेस्ट भी आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टमेंट के साथ ही मिलेगा। कुछ इस तरह से दिखता है इसका डैशबोर्ड का डिज़ाइन। नीचे आपको डेड पेडल के साथ दो पेडल्स मिलेंगे। इस तरह बोनट ओपन करने के लिए लीवर, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स के यहाँ पर बटन्स है, एसी वेंट्स का डिज़ाइन एंड सेंटर कंसोल आप देख सकते हो। एडजस्टेबल हैंडरेस्ट मिलेगा Cayenne की स्टिचिंग के साथ। आपको इसके अंदर दो चार्जिंग पोर्ट्स मिलेंगे एंड लाइट्स भी यहाँ पर दी गई है। दो बॉटल होल्डर्स मिलेंगे, कप होल्डर्स है, थोड़ी स्पेस यहाँ पर मिलेगी। Electronic parking brake, traction control का बटन और कार की हाइट एडजस्ट करने का भी बटन यहाँ पर मिलेगा। डिफॉगर्स के बटन है और डुअल जोन एसी आपको आगे भी मिलेगा। Total four zone climate control AC आता है इसमें with air purifier. Max AC का भी बटन आपको यहाँ पर मिलेगा, एसी के बटन्स है। यह है पार्किंग ब्रेक इलेक्ट्रिक और यह है इसका eight speed automatic gear box, eight H P Audi source gear box है ये। Volkswagen Group के अंडर आती है Porsche, तो कई चीज़ें शेयर होती है जैसे कि ये गियर बॉक्स। तो यहाँ पर स्क्रीन की साइज जो मिल रही है वो है 12.3 इंच की फुल एच डी डिस्प्ले आपको यहाँ पर मिलेगी, जिसमें SIM, DVD, radio, aux, Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto, Porsche Connect technology और बहुत सी चीज़ें। बोस की साउंड सिस्टम कंट्रोल करने के लिए भी आपको इनबिल्ट इक्वलाइज़र मिलेगा। इसमें इनबिल्ट नेविगेशन भी आता है जो कि थ्री डी व्यू के साथ है। ब्लूटूथ सपोर्टेड इसके बहुत सी चीज़ें हैं। एम्बिएंट लाइटिंग भी इसमें आपको एडजस्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। चैसिस मोड आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हो।
Normal, sport and sport plus mode आता है इसमें। स्पोर्ट प्लस में ये पूरी डाउन हो जाती है और नॉर्मल में ये पूरी अप हो जाती है। फुल्ली एडेप्टिव एयर सस्पेंशंस आते हैं इसमें। कैमराज की क्वालिटी चेकआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप rear camera and 360 degree camera की क्वालिटी चेक कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा क्लियर व्यू के साथ and rocket view and helicopter view के साथ भी इसका कैमरा वर्क करता है, तो आपको सारी चीज़ें क्लियर दिखाई देती है। यह है इसकी एनालॉग क्लॉक। इस तरह इसका डैशबोर्ड का डिज़ाइन एंड खूबसूरत लॉकेबल ग्लो बॉक्स है। ऊपर लाइट के साथ आपको मिरर मिलेगा सनवाइजर में एंड इस साइड ऑटो डिमिंग आईआरवीएम, बीच में आपको सनरूफ, लाइट्स एंड माइक मिलेगा। इस तरह आप कैमराज एक्टिव कर सकते हो इस बटन से। लाइट्स के भी इस तरह से बटन दिए गए हैं जो कि फोकस करते हैं आपके दोनों साइड में, दोनों साइड की सीट्स पे। यह है फोर लाख रुपीज़ की optional panoramic sunroof, one touch opening and one touch close के साथ इसका बटन आता है। ये ऑप्शनल मिलेगी आपको, ये गाड़ी के साथ नहीं आती है, आपको अलग से परचेस करनी पड़ती है पैनोरामिक सनरूफ। यहाँ पर भी आपको लाइट के साथ मिरर मिलेगा और ये है इसका three spoke leather wrap steering wheel dual tone finishing के साथ। यहाँ पर स्क्रीन के कंट्रोल्स मिलेंगे, ऑडियो के बीच में लोगो एंड इस साइड आपको कॉल कट करने के, उठाने के कंट्रोल्स। और ये है इसका sport, sport plus and normal में डालने का मोड सिलेक्टर। यहाँ पर आपको पैडल शिफ्टर्स भी दिए गए, ऑटोमेटिक वाइपर्स के कंट्रोल है और इस साइड इंडिकेटर के कंट्रोल्स मिलेंगे।
और
नीचे क्रूज कंट्रोल दिया गया है जो कि एडेप्टिव है और इलेक्ट्रिकली आप इसकी स्टीयरिंग को एडजस्ट कर सकते हो।
इसके इंस्ट्रूमेंट
इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर से तो आपको प्यार होने वाला है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। आपको एनालॉग में सिर्फ आरपीएम मीटर मिलेगा, बाकी सब डिजिटल। आपको दो स्क्रीन्स मिलेंगी राइट और लेफ्ट में, जहाँ पर आपको drive information, fuel gauge, cockpit navigation, time, temperature, date, tyre pressure information, vehicle information, distance to empty, drive time, average speed. इस साइड आपको kilometres, speed, off roading guides, warning lights, outside temperature show होता है। बहुत ज़्यादा खूबसूरत। बीच में आपको आरपीएम मीटर मिलता है जिसमें 8000 तक की आरपीएम मार्किंग है। इसे ऑन करके दिखाता हूँ तो इस तरह से ये ऑन होता है। गाड़ी अभी चालू है तो आप देख सकते हो क्लियरली। राइट साइड में आप sport, sport plus, individual, normal इस तरह के मोड सिलेक्ट कर सकते हो स्टीयरिंग पे जो नॉब है उससे। बीच में आरपीएम मीटर है और ये आइडियल में 1000 तक का आरपीएम एक्टिव रहता है। चलिए अब इसका बोनेट ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं 3000 cc का पेट्रोल इंजन। इसमें हमें मिलता है 3000 cc का V6 petrol engine जो प्रोड्यूस करता है 335 bhp और 450 Nm का ये टॉर्क देता है। 11 के एम पी एल की माइलेज क्लेम करती है कंपनी और 0 टू 100 ये जस्ट 5.9 सेकेंड्स में चली जाती है। 245 किलोमीटर की इसकी टॉप स्पीड है और इसमें आपको दो इंजन ऑप्शंस और मिलेंगे, हाइब्रिड और एक पेट्रोल जो कि ट्विन Turbocharged है।
यहाँ पर इसके ABS, EBD units and ESP units आपको अलग से दिए गए हैं। VW की बैजिंग मिलेगी क्योंकि ये Volkswagen के अंडर आता है। इस तरह से पैक है इसका V6 petrol engine. Porsche की बैजिंग आपको इस साइड मिलेगी। हाइड्रोलिक स्ट्रट्स के साथ इसका बोनट आता है। इस तरह से वेल पैक्ड इसका इंजन एंड बोनट है। चलिए इसे बंद करते हैं और आपको सुनाते हैं इसके इंजन की आवाज़। 4000 cc V8 twin turbocharge petrol engine का भी ऑप्शन मिलता है। ऑन करते हैं इसका इंजन। तो गाड़ी कैसी लगी, वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं इसी तरह की नॉलेजफुल एंड इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। बाय।